नमस्कार and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now Turkey की हेल्प करने के बाद, जो टर्की में अर्थक्वेक आया था वहां पे हेल्प करने के बाद india एक और ऐसे कंट्री की हेल्प कर रहा है जो हमारी तरफ बहुत ज़्यादा हॉस्टिलिटी रखता है। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ china की। Indian Navy ने एक बड़ा ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया है जिसके अंडर हम कोशिश कर रहे हैं कि चाइनीज़ फिशरमैन, जो चाइनीज़ नागरिक हैं जो डूब रहे हैं कहीं indian ocean में, उनको हम बचा पाएँ। नाउ ये काम ऑफ कोर्स बहुत ही मुश्किल होगा क्योंकि china के जो मछुआरे थे इलीगल तरीके से फिशिंग कर रहे थे एक जगह पर और फिर इनकी बोट डूब गई और 39 फिशरमैन डूब गए। दो मछुआरों की बॉडीज मिल चुकी है, मतलब कि दो डेथ्स कंफर्म हो चुकी हैं। तो अब कोशिश ये है कि बाकी 37 जो मछुआरे indian ocean में कहीं हैं उनकी जान हम बचा पाएं। Now obviously भारतीय नौसेना जब अपना इतना सारा इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारा पोसाइडन पी एट जो हमने यूएसए से परचेज किया है, ये सब जब हम इस्तेमाल कर रहे हैं china के सिटीजन्स को बचाने के लिए, china को thank you बोलना होगा। और china से जब पूछा गया कि देखिए india आपकी हेल्प कर रहा है आपके फिशरमैन को बचाने के लिए, तो उसके रिस्पॉन्स में china ने Indian Navy की तारीफ करी और ये कहा कि हाँ बिल्कुल वी आर थैंकफुल कि india आज के समय हमारी हेल्प कर रहा है। मगर ऑब्वियसली क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि पीपल्स रिपब्लिक ऑफ china ये रहा, इनको अगर फिशिंग करनी है तो अपने इलाके के आसपास करो, मैक्सिमम पैसिफिक में थोड़ा सा आगे चले गए। ये लोग all the way Indian Ocean में यूएसए के मिलिट्री बेस के पास, जी हाँ यूएसए के मिलिट्री बेस के पास फिशिंग क्यों कर रहे थे और क्या india को अलर्ट रहना चाहिए ऐसी फिशिंग शिप्स के बारे में, डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को इन डेप्थ। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि पीएम मोदी ज़ेलेंस्की से मिलेंगे पहली बार सिंस रशिया's इन्वेजन। आपको बताना है कि पीएम मोदी यूक्रेन के प्रेसिडेंट से किस देश में मिलेंगे। ये टॉपिक काफी न्यूज में है, इस मीटिंग को दुनिया भर का मीडिया कवर करेगा। बताइए पीएम मोदी ज़ेलेंस्की से किस देश में मिलेंगे, यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया या फिर न्यूजीलैंड? कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। ओके, तो सबसे पहले जो प्रॉब्लम है इसकी मैं आपको जड़ बताता हूं। china बड़े स्केल पर इलीगल फिशिंग करता है दुनिया भर में। जी हाँ, जब मैं कहता हूं दुनिया भर में, मेरा मतलब चाहे कोई भी ओशन हो, कोई भी देश हो, वहां पर china के मछुआरे चले जाएंगे बिना परमिट के, बिना अप्रूवल के, और वहां पर मछलियां पकड़ना स्टार्ट कर देंगे। और ओवर द इयर्स कई देश हैं, फिलीपींस है, इंडोनेशिया है, even Australia, Papua New Guinea, उसके अलावा यहाँ पर चिले, पेरू, बहुत सारे देश हैं जो कंप्लेन कर चुके हैं कि china के मछुआरे जिनको अपने इलाके में फिशिंग करनी चाहिए, ये अपने इलाकों में इतनी ज़्यादा फिशिंग करते हैं कि यहाँ पर मछलियाँ बचती नहीं हैं, श्रिम्प्स बचते नहीं हैं। उसके बाद ये बाकी देशों का जो कोस्टल एरिया है वहाँ पर पहुंच जाते हैं फिशिंग करने के लिए। ऑफ कोर्स इसका रीज़न ये है क्योंकि china में सबसे ज़्यादा मछलियाँ खाई जाती है। आप अगर लिस्ट देखोगे कंट्रीज़ की तो china में एक बड़ी आबादी है जो फिश खाना पसंद करती है, तो डिमांड है, तो सप्लाई पूरी करने के लिए कई मछुआरे इलीगल तरीके से भी फिशिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। और सिंस हम यहाँ पर china की बात कर रहे हैं जो एक बहुत बड़ी आबादी वाला देश है, तो जब भी इनके मछुआरे एक कंट्री को टारगेट करते हैं, मान लो जी श्रीलंका का केस ले लो, ठीक है, चाइना के मछुआरों ने कहा कि अच्छा यहाँ पे मछलियाँ अब बची ना, चलिए हम श्रीलंका के आसपास जाते हैं, तो जिस कंट्री को भी ये टारगेट करते हैं ना उसके आसपास पहुंच जाता है चाइना का फिशिंग अरमाडा। अरमाडा जो एक वर्ड है ना, ये एक टाइम पर यूज किया जाता था एक नौसेना की बड़ी फ्लीट के लिए, मतलब बहुत सारी नेवल शिप्स आ रही है, उसको कहते थे देखिए अरमाडा आ रहा है। और आज के समय देखो चाइना की जो ये फिशिंग शिप्स हैं ये भी इकट्ठा इतनी सारी आती है कि दूर से देखो तो लग रहा होता है कि इन्वेजन हो रही है, कोई अटैक सा हो रहा है। और सिचुएशन देखिए इतनी खराब है कि ये टॉपिक चाइना की इलीगल फिशिंग का टॉपिक क्वाड की मीटिंग्स में डिस्कस किया गया था 2022 में। क्वाड कंट्रीज ने मिलकर यह भी डिसाइड किया कि इलीगल फिशिंग पे हम रोक लगाएंगे और एक्शन लेंगे इसके अगेंस्ट। मगर ऑब्वियसली चाइना यहाँ पर सुनने वाला है नहीं। काफ़ी बार श्रीलंका चाइना के बहुत सारे वेसल्स के जो फिशिंग राइट्स है ये कैंसिल कर चुका है, इनको वापस भेज चुका है, मगर तब भी तब भी बिना इनविटेशन के, बिना अप्रूवल के चाइना की जो शिप है ये श्रीलंका का जो साउथ का एरिया है ना, यहाँ पर यहाँ पे फिशिंग करने आ जाती है। और मोस्ट रिसेंटली क्या हुआ कि एक इनकी शिप थी जिसका नाम है लू पैंग युआन यू 028, ये जब फिशिंग कर रही थी श्रीलंका के साउथ में, अचानक से वेव्स आई और ये शिप कोलैप्स कर गई। ना मैं ये भी ऐड कर दूं, चाइना की जो शिप्स की क्वालिटी है बहुत ही ज़्यादा पुअर होती है। और चाइना के अरमाडा में एक बात बहुत ही ज़्यादा कॉमन आपको मिलेगी, कोई किसी की हेल्प करने के लिए नहीं आता। मैंने कई केसेस देखे हैं कि चाइना से दूर दराज ये शिपिंग करने के लिए चले जाएंगे, एक शिप डूब जाएगी, कई मछुआरे मारे जाएंगे, बाकी मछुआरे उन मछुआरों की हेल्प भी नहीं करते। बड़ा रेयरली होता है कि ये अरमाडा एक दूसरे की हेल्प करे, क्योंकि हर कोई जो यहाँ पर शिप है ना उसका एक मोटिव है प्रॉफिट, कि मैंने अपने देश के आसपास सारी फिश खत्म कर दी, अब दूसरे देश के आसपास जो फिश बची है वो भी खत्म करने के लिए जाना है। तो अभी देखिए श्रीलंका से 900 नॉटिकल मील दूर यहाँ पर चाइना की जो शिप है ये बिल्कुल कोलैप्स कर गई। अब प्रॉब्लम देखो मेरे सामने यहाँ पर मुझे ये दिख रही है कि ये जो फिशिंग शिप है ना, ये डिएगो गार्सिया के इतने पास क्यों चली गई। यहाँ पर आप देख पाओगे, देखो ये श्रीलंका है, ये ऊपर इंडिया हो गया, यहाँ पे आप देख पाओगे एक टापू है, इस टापू का नाम है डिएगो गार्सिया। इस टापू की बहुत लंबी हिस्ट्री है, एक टाइम पर सिंगापुर का पार्ट हुआ करता था, फिर ब्रिटिशर्स ने इसको दे दिया यूएसए को। हिस्ट्री बहुत लंबी है, मगर आज के समय ये यूएसए का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मिलिट्री बेस है indian ocean में। नाउ डिएगो गार्सिया के इतने ज़्यादा करीब ये शिप्स क्यों जा रही थी, ये मुझे समझ नहीं आ रहा, क्योंकि वैसे मैं आपको बताऊं अगर इनको मछलियां पकड़नी है तो यूजुअली कोस्टल एरिया के आसपास मिलती है मछलियां, मतलब कि ये एरिया हो गया श्रीलंका का, यहाँ से यहाँ तक का, तो इस इलाके से ये काफ़ी आगे ही आ गए हैं। और मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा कि कल को मान लीजिए इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ और न्यूज़ सामने आए कि चाइना अपनी शिप्स का यूज़ करता है यूएसए पर स्पाइंग के लिए या फिर किसी और काम के लिए, but for the time being india देखिए मानवता को ऊपर रख रहा है, पुराने जो भी इश्यूज हैं china के साथ वो पीछे रख दिए जा चुके हैं और Indian Navy पूरी कोशिश कर रही है कि जितने ज़्यादा लोगों की जान बच पाए indian ocean में उतनी हम बचा लें, क्योंकि इवन दो कई और देश जैसे ऑस्ट्रेलिया, फिलीपींस ये भी कोशिश कर रहे हैं कि china के मछुआरों की ये जान बचाएं, मगर india सबसे ज़्यादा पावरफुल नेवल फोर्स है जो इस वक्त हेल्प कर सकती है चाइनीज़ मछुआरों की। नाउ आप में से कुछ लोग ये पूछ सकते हैं कि ये जो शिप डूबी है इसमें सत्रह चाइनीज़ नेशनल्स थे, सत्रह इंडोनेशियन थे, पांच फिलीपींस के भी थे, तो बाकी कंट्रीज़ के लोग यहाँ पर क्यों आ गए? देखिए लेबर होती है, काफ़ी बार ये जो china की शिप्स होती हैं इनके पास अगर लेबर की कमी पड़ती है तो ये इंडोनेशिया से कुछ लोग उठा लिए, फिलीपींस से कुछ लोग उठा लिए, ये सब काम करते हैं, मगर it is a Chinese fishing ship. और इस वक्त देखिए पूरे china में टेंशन है कि इस शिप का क्या होगा, कितने लोग वापस आ पाएंगे। शी जिनपिंग खुद इस सिचुएशन को मॉनिटर कर रहे हैं, मगर मेरे हिसाब से अगर ऐसे इंसिडेंट्स को रोकना है china को पहली बात तो इलीगल फिशिंग दुनिया भर में रोकनी चाहिए, क्योंकि अपने देश से इतने ज़्यादा दूर इनके मछुआरे चले जाएंगे अगर, तो पहली बात तो इनकी जो बोट्स है उस पर डैमेज आएगा। जितना दूर आप जाएंगे बिना रिपेयर के, बिना सपोर्ट के, आपकी जो बोट्स हैं खतरे में आएंगी। उसके अलावा देखिए इलीगल तरीके से फिशिंग करना वैसे भी गलत है। तो अभी हमको देखना होगा कि china के जो ये मछुआरे हैं, बाकी कंट्रीज के भी जो ये मछुआरे हैं, क्या ये बच पाएंगे या फिर नहीं। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि पीएम मोदी यूक्रेन के प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की से मिलेंगे पहली बार किस कंट्री में? तो सही उत्तर यहाँ पे है option, option B, Japan is the right answer. Japan में जी सेवन समिट हो रहा है हिरोशिमा में, और हिरोशिमा में ही पहली बार रशिया की जो वॉर है ये स्टार्ट होने से पहली बार पीएम मोदी और ज़ेलेंस्की की एक प्रॉपर मीटिंग होने वाली है। याद रखिएगा, very important for exam perspective. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एसएससी, upsc, बैंक, आप परचेज कर सकते हैं unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। कमेंट सेक्शन में जाइए, पिन कमेंट में यहाँ पे आपको मिलेंगे link. For example let's say आपको प्रिपेयर करना है upsc के एग्जाम के लिए, तो upsc के लिंक पर यहाँ पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy का upsc कोर्स। बट जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं, don't ever pay these prices. Simply यहाँ पर कोड डालिए PD10 and the prices will start falling and you will be able to save a lot of money. So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening. May the gods watch over you.